आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में अधिक आवर्धन क्षमता के लिए लेंस की फोकस दूरी अधिक होनी चाहिए। ये एक कथन दिया हुआ है, हमें ये बताना है कि दिया हुआ कथन सत्य है अथवा असत्य है। तो अगर हम सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का सूत्र लिखें तो सूत्र क्या होता है, m बराबर one plus D upon F. यहाँ पे m क्या है, m जो है सूक्ष्मदर्शी के लिए आवर्धन क्षमता है, आवर्धन क्षमता है। D क्या है, D सामान्य आंख के लिए, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है, ठीक है। और F क्या है, F जो है फोकस दूरी है लेंस की, जो लेंस यहाँ पे जो है इसमें प्रयोग किया गया है। तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, हमें यहाँ पे M और F में संबंध यहाँ पे पता होना चाहिए, तब हम बता पाएंगे कि आवर्धन क्षमता के लिए, मतलब अधिक आवर्धन क्षमता के लिए फोकस दूरी का मान अधिक होना चाहिए या कम होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए वन तो यहाँ पे निश्चित हो गया, यानी कि यहाँ पे क्या है M और F, यहाँ पे आप देख रहे हैं F जो है अपॉन में है, यानी कि यहाँ पे one plus D upon F, यानी कि यहाँ पे वन तो निश्चित हो गया। अब D अपॉन F की बात करें अगर, तो D अपॉन F का मान जो है जब अधिक होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, M का मान भी अधिक हो जाएगा। और D अपॉन F का मान अधिक कब होगा, जब F का मान क्या होगा, कम होगा, यानी कि अगर F का मान कम होगा तो M का मान क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। यानी कि अगर F का मान क्या होगा, अधिक होगा, तो यहाँ पे देखिए ये अधिक का सिंबल है, तो M का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, और यहाँ पे अगर F यानी कि फोकस दूरी का मान कम हो गया तो M का मान अधिक हो जाएगा, ठीक है। तो हमसे इस क्वेश्चन में क्या क्या आ गया है कि अधिक आवर्धन क्षमता के लिए फोकस दूरी अधिक होनी चाहिए, जबकि अधिक आवर्धन क्षमता के लिए फोकस दूरी कम होनी चाहिए। हमारा निष्कर्ष ये निकल के आया है कि अधिक आवर्धन क्षमता के लिए फोकस दूरी कम होनी चाहिए, लेकिन हमारे इस कथन में क्या दिया हुआ है, हमारे इस कथन में दिया हुआ है क्या कि अधिक आवर्धन क्षमता के लिए लेंस की फोकस दूरी अधिक होनी चाहिए, ठीक है। और होनी क्या चाहिए, कम होनी चाहिए, यानी दिया हुआ कथन कैसा है, असत्य है, ठीक है। हमसे इस क्वेश्चन में यही पूछा गया था, तो हम यही यहाँ पे बताएंगे क्या कि दिया गया कथन, दिया गया कथन असत्य है। तो हमने इस क्वेश्चन में जो है अपने कथन का जो वेरिफिकेशन किया कि कथन हमारा सत्य है या असत्य है, उसका कारण भी देखा यहाँ पे क्यों सत्य है और क्यों असत्य है, ठीक है। यहाँ पे अपने उत्तर की यहाँ पे हमने पुष्टि करके यहाँ बताया कि दिया हुआ कथन असत्य है, ठीक है। हमसे इस क्वेश्चन में यही पूछा गया था। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।